mamta banerjee ने लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के लिए पश्चिम बंगाल की सभी बयालीस सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। टीएमसी ने team india के दो पूर्व क्रिकेटर yusuf pathan और kirti azad को टिकट दिया है। लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि हमेशा बंगाली बनाम बाहरी का राग अलापने वाली टीएमसी ने इस बार तीन बाहरियों को चुनावी मैदान में उतारा है। इन बाहरियों में yusuf pathan, kirti azad और इसके अलावा shatrughan sinha भी शामिल हैं। तृणमूल आमतौर पर बीजेपी पर बंगाली विरोधी पार्टी होने का आरोप लगाती रही है। विशेष रूप से दो हज़ार उन्नीस के चुनावों के बाद जब बीजेपी ने बंगाल में अपना आधार बढ़ाया तो टीएमसी ने उन पर जबानी हमले तेज कर दिए थे। तृणमूल कांग्रेस ने नंबर दो के नेता अभिषेक बनर्जी ने रविवार को कोलकाता में एक रैली को संबोधित करते हुए एक बार फिर बंगाली बनाम बाहरी चुनाव को लेकर बीजेपी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, पहले चोर जेल जाते थे, लेकिन आज वो बीजेपी जा रहे हैं। ये मोदी की गारंटी है। वहीं दूसरी तरफ एक महिला है जो अभी भी टीन की छत वाले मकान में रहती है और हवाई सैंडल पहनती है। बंगाल को क्या चाहिए, मोदी और दीदी? बंगाल की धरती का बेटा या बाहरी? लोकसभा चुनाव में टीएमसी की ओर से बाहरी उम्मीदवारों को चुनावी मैदान में उतारने के ऐलान पर बीजेपी के IT cell के चीफ अमित मालविया ने कहा कि टीएमसी के बहरामपुर से उम्मीदवार yusuf pathan गुजरात के बड़ौदरा से हैं या पश्चिम बंगाल से। बीजेपी की लिस्ट में बाहरी हैं। टीएमसी को अपनी विभाजनकारी राजनीति पर शर्म आनी चाहिए। यूसुफ, कीर्ति और shatrughan sinha कहां से लड़ेंगे चुनाव? yusuf pathan को mamta banerjee की पार्टी ने बहरामपुर से कैंडिडेट बनाया है। इस बात की पूरी संभावना है कि पठान के सामने कांग्रेस के दिग्गज नेता अधीर रंजन चौधरी चुनाव लड़ेंगे। हालांकि कांग्रेस की ओर से इस सीट के लिए उम्मीदवार का ऐलान नहीं किया गया। अधीर रंजन चौधरी ही इस सीट के मौजूदा सांसद हैं। भारतीय जनता पार्टी बहरामपुर से डॉक्टर निर्मल कुमार साहा का नाम पहले ही फाइनल कर चुकी है। दूसरी ओर team india के पूर्व ऑलराउंडर kirti azad को टीएमसी ने दुर्गापुर से टिकट दिया है। इस सीट के फिलहाल भारतीय जनता पार्टी के एस एस आहलूवालिया सांसद हैं। बीजेपी और सांसद दोनों ही पार्टियों की ओर से इस सीट के प्रत्याशी का नाम फाइनल नहीं किया गया। kirti azad बीजेपी के टिकट पर दरभंगा लोकसभा सीट से तीन बार सांसद रह चुके हैं, जिसके बाद दो हज़ार उन्नीस का लोकसभा चुनाव लड़ा। हालांकि वो उस चुनाव में हार गए थे। उसके बाद कीर्ति mamta banerjee की पार्टी तृणमूल कांग्रेस में आ गई। shatrughan sinha को आसनसोल से दोबारा चुनावी मैदान में उतारा गया। वहीं टीएमसी उम्मीदवार के तौर पर दो हज़ार बाईस का लोकसभा उपचुनाव आसनसोल से जीत चुके हैं।
पश्चिम बंगाल में इंडिया ब्लॉक टूटने के पीछे कई वजह बताई जा रही है। जानकारों की माने तो टीएमसी और कांग्रेस गठबंधन न होने के पीछे मुख्य वजह कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी की बयानबाजी है, क्योंकि अधीर रंजन चौधरी पिछले साल दो हज़ार तेईस से लगातार mamta banerjee के खिलाफ बयान देते रहे हैं। ऐसे में साफ हो गया कि ममता अधीर रंजन के खिलाफ कोई भी मौका नहीं छोड़ना चाहती और इसलिए अधीर को हराने के लिए पार्टी के सबसे कद्दावर चेहरे का मैदान में उतारना। दरअसल mamta banerjee का बंगाल में अकेले चलने का फैसला कांग्रेस के लिए चौंकाने वाला है, क्योंकि उन्होंने पहले कई बार मंच से कांग्रेस नेतृत्व पर उनके सुझाव और प्रस्ताव अस्वीकार करने का आरोप लगाया है और इसके बाद उन्होंने बंगाल में अकेले चुनाव लड़ने का फैसला किया है। फिलहाल इस चुनाव का नतीजा क्या होने वाला है वो तो लोकसभा चुनाव के बाद ही पता चलेगा। इस पर आपका क्या कहना है, कमेंट करके जरूर बताएं।